दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे Robin sharma की एक बहुत ही फेमस किताब the five AM CLUB को। क्यों आपको इस किताब को पढ़ना चाहिए? इस किताब में बताया गया है कि दुनिया भर के ज़्यादातर सक्सेसफुल लोग सुबह जल्दी उठकर अपना दिन शुरू करते हैं और आप भी ऐसा कर सकते हैं। और ऐसा करने के फ़ायदे भी राइटर Robin sharma ने हमको गिनवाए हैं। इस किताब में एक बहुत ही अच्छी बात कही गई है कि अगर आपको दुनिया भर के टॉप फाइव परसेंट लोगों में आना है तो आपको वो चीज़ें छोड़नी होगी जो पचानवे परसेंट लोग करते हैं। किताब में Robin sharma बोलते हैं कि सुबह पाँच बजे का माहौल ऐसा होता है कि उस वक्त कोई भी डिस्ट्रक्शन नहीं होता, सबसे ज़्यादा शांति का टाइम होता है और वही टाइम होता है जिसे आप लगा सकते हैं अपने सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए। उस वक्त आपकी अपने बिस्तर के साथ लड़ाई चल रही होती है, उस लड़ाई को आपको जीतना होगा। अगर आप जल्दी सोकर पाँच बजे उठते हैं तो आपको सडनली ऐसा लगने लगता है कि ज़िंदगी आपको ज़्यादा टाइम देने लगी है। और एवरेज इंसान रात में लेट सोकर सुबह देरी से उठता है। अगर आप भी ऐसा करते हो तो Robin sharma आपसे पूछते हैं एक question, do you want to be an average person? एक एवरेज इंसान भी, एवरेज से एवरेज इंसान, ऑर्डिनरी इंसान भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ को जी सकता है, चीज़ें अचीव कर सकता है अगर वो एक डिसिप्लिन्ड लाइफ रूटीन को फॉलो करे तो। Robin sharma ने एक बड़ी गहरी बात यहाँ पर कही है इस किताब में कि हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं हम सब में जो तीस साल की उम्र में मर जाते हैं, थर्टी इयर्स, और उन्हें एट्टी की उम्र में दफनाया जाता है, अस्सी साल की उम्र में दफनाया जाता है। इस किताब में कुछ इंपॉर्टेंट लेसन्स हमको बताए गए हैं जिन्हें गौर से सुनना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला तो सुबह पाँच बजे उठकर अपने आप को टाइम दो सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए। दुनिया भर के बहुत सारे इंटेलिजेंट लोग ये बात जानते हैं कि ज़िंदगी में एक बार किया हुआ काम इतना मायने नहीं रखता जितना हम रोज़ रोज़ थोड़ा थोड़ा कंसिस्टेंसी के साथ करते हैं, वो मायने रखता है ज़्यादा। बड़ी कमाल की बात इस बुक में की गई है कि जिस तरह से आपके पेट की एक क्षमता होती है कि ज़रूरत से ज़्यादा खाओगे तो उल्टी हो जाएगी, ज़रूरत से ज़्यादा पेट पचा नहीं पाता, वैसे ही आपके दिमाग की भी एक क्षमता होती है। अगर आप इसे दिन भर में बकवास बातें करके भर लोगे, फीड कर दोगे, फिल कर लोगे, तो अच्छी चीज़ें घुसने की जगह ही नहीं होगी इसमें। इसलिए पाँच बजे का टाइम एकदम फ्रेश टाइम होता है जब आप अपने दिमाग को फीड कर सकते हो, अच्छा फीड कर सकते हो। अगर ग्रेट बनना इतना इजी होता तो हर गली और नुक्कड़ चौराहे पर आपको ग्रेट लोग घूमते हुए मिलते। हमारे ब्रेन की ये जो केमिस्ट्री है ये कुछ इस तरह से होती है कि सुबह जल्दी जब हम उठते हैं तो वो टाइम सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है हमारा ब्रेन। उस वक्त ब्रेन का वो हिस्सा जो बार-बार हमें चिंता करवाता रहता है वो बंद होता है। एक इंपॉर्टेंट लेसन जो हमें इस किताब में सीखने को मिलता है वो ये है कि हेल्थ पर ध्यान दो, स्ट्रेस फ्री लाइफ जियो। हेल्थ, हार्ट, सोल और माइंड, ये चार चीज़ें हैं जिन पर हमारी ज़िंदगी टिकी हुई है। चार स्तंभ बोल सकते हैं हम इनको।
हमारी ज़िंदगी के मोस्ट वैल्यूएबल घंटे जो होते हैं सुबह पाँच से आठ, जिनमें आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करता और इन्हीं घंटों में आप सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव हो सकते हो। सुबह उठते ही सबसे पहले हमें ट्वेंटी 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 के फॉर्मूला को अपनाना चाहिए। शुरुआती बीस मिनट में एक्सरसाइज करनी है। पता है एक्सरसाइज करने के बाद में जो रिफ्रेशमेंट हमको मिलती है वो क्यों मिलती है? उसका रीज़न होता है स्वेटिंग होना। जब पसीना हमको आता है तो एक हार्मोन होता है कॉर्टिसोल, वो कम होता है बॉडी से। अब ये वो हार्मोन है जो हमारे टेंशन को बढ़ाता है, स्ट्रेस को बढ़ाता है और डर को बढ़ाता है। तो स्ट्रेस और डर कम होता है जब हमें स्वेटिंग होती है। एक्सरसाइज करने से हमारी ब्रेन सेल्स रिपेयर होती है। उसके बाद के 20 मिनट हमें मेडिटेशन करनी है, ध्यान लगाना है और फ्यूचर में होने वाली एक्टिविटीज़ पर। ये चीज़ भी आपके स्ट्रेस को कम करेगी। और फाइनली 20 मिनट जो बचते हैं उसमें कुछ लर्न करना है, अपने ब्रेन को नए आइडियाज़ के साथ नरिश करना है, रीडिंग और लर्निंग पर फोकस करना है। एक बार जो आप फाइव AM CLUB में शामिल हो गए तो मतलब आप भी सक्सेसफुल लोगों के क्लब में आ गए। एक बच्चे की तरह बनो एक्साइटेड, एक बच्चा जिसके लिए कोई लिमिटेशंस नहीं होती। तो ये थी हमारी बुक, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।